हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम, जय श्री महाकाल। कैसे हैं दोस्तों आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। इतने दिनों से जो माइंड में थॉट्स चल रहा था, उस थॉट्स को लेकर आज की वीडियो हमने आपके लिए प्रिपेयर करी है। तो बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है दोस्तों, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, इसे समझिएगा, क्योंकि आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि कोई आपका साथ छोड़कर जल्द ही जाने वाला है। तो इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा भी। चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें, साथ ही वीडियो को शेयर करें। देखिए कोई आपका साथ छोड़कर जाने वाला है, जल्द ही इस वीडियो को देखें। तीन बॉक्स दिखाई दे रहे होंगे स्क्रीन पर, इन तीनों बॉक्स में से कोई एक बॉक्स चूज़ कर लीजिए, एक पिल चूज़ कर लीजिए, फर्स्ट सेकंड थर्ड। इसके बाद हम देखेंगे कि कौन है जो आपका साथ छोड़ने वाला है, कौन है जो आपके साथ धोखा करने वाला है। शुरुआत करते हैं वीडियो की। पिल नंबर वन जिस किसी ने भी चूज़ करा है, देख लेते हैं यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए क्या संकेत है, क्या कहना चाहते हैं यूनिवर्स आपसे, कौन आपका साथ छोड़ने वाला है। दोस्त, जी हाँ दोस्तों, दोस्त बहुत बनाए हैं अपने जीवन में, हमेशा दोस्त के लिए तरसे भी हैं, दोस्त की तरफ से कोई रिस्पॉन्स भी नहीं मिला है, फिर भी अपनी तरफ से आप वफादारी करते हैं, अपनी तरफ से दोस्ती भी निभाते हैं, प्यार के रिश्ते भी निभाते हैं, यहाँ तक कि अपने जीवन का हर एक रिश्ता आपने बखूबी से निभाया, ईमानदारी से निभाया है, अच्छे से निभाया है, लेकिन बदले में आपको सिर्फ धोखा मिला है, बदले में विश्वासघात मिला है और वही अब होने वाला है। अगले सात दिनों में कोई दोस्त है जो आपसे दगा करने वाला, आपको धोखा देने वाला है, आपके साथ विश्वासघात करने वाला है, आपकी कोई बात वो लीक करने वाला, जो बात आपने उसे बहुत अच्छे से समझाई थी, किसी को बताना मत, ये बात आपके जीवन से जुड़ी हुई है, आपके जीवन का एक रहस्य है, क्योंकि अगर ये बात किसी के सामने चली गई तो कहीं ना कहीं आपके करियर पर बात आ सकती है, आपकी इमेज पर बात आ सकती है, आपकी रेपुटेशन पर बात आ सकती है। इसलिए आपने इस बंदे को स्पेशल ये बात समझाई थी कि ये बात किसी को बताना मत, लेकिन कहीं से कोई बात आपकी लीक हो रही है और वो आप ही का कोई दोस्त है जो बात को लीक कर रहा है, तो बिल्कुल केयरफुली हो जाइए। अपने जीवन का सच ऐसे ही किसी को नहीं बताना चाहिए। लेकिन आपकी कोई गलती नहीं, आपने बहुत ज़्यादा विश्वास कर लिया था और बस वही विश्वासघात अब आपके साथ होने वाला है। क्योंकि देखिए जब हमारी तरफ से विश्वास किया जाता है तो सामने वाले की भी परीक्षा होती है कि भाई वो विश्वास पर खरा उतर रहा है या नहीं। लेकिन आपके साथ हमेशा यही होता है कि सामने वाला इस परीक्षा में फेल हो जाता है। आप हमेशा पास हो जाते हैं लेकिन सामने वाला हमेशा फेल हो जाता है और इस वजह से हमेशा आपका कॉन्फिडेंस लेवल गिरता, आपका विश्वास तोड़ता है, आप बहुत ज़्यादा डर, अकेलापन और घबराहट महसूस करते हैं। आपको समझ में नहीं आता है कि मैंने तो हमेशा सबके साथ अच्छा करा, लेकिन मेरे साथ ही बुरा क्यों होता है, मेरे साथ ही विश्वासघात क्यों होता है, मेरे साथ ही लोग ऐसा क्यों करते हैं। तो आपके साथ नहीं, उस इंसान की फितरत है, वो कभी किसी का विश्वास नहीं जीत सकता, वो कभी किसी का विश्वास नहीं बना सकता। तो ख़ास तौर पर आपको सलाह दी जा रही है कि दोस्तों से सावधान रहें, अपने जीवन के राज किसी को नहीं बताएं, अपनी सीक्रेट बातें किसी के भी साथ शेयर ना करें। हो सके तो मन में बोल लीजिए, कहीं डायरी में लिख लीजिए, भगवान के सामने बोल दीजिए, लेकिन किसी से भी अपने मन की कोई भी सीक्रेट बात शेयर ना कीजिए। इस बात का विशेष ध्यान रखिए दोस्तों। भाव भक्ति में लीन होना बहुत ज़रूरी है। आप भगवान की भक्ति से पिछड़ रहे हैं, थोड़ा दूर हो रहे हैं उनकी भक्ति से, तो ऐसा नहीं करना। आपको भगवान की भक्ति में लीन होना है, उनका स्पर्श करना है और उनके साथ सतमार्ग पर चलना है। उनके साथ किस तरह से उनका रोज़ आशीर्वाद लेकर के आपको सत्कर्म पर चलना है। सेकंड नंबर पील की अगर बात करें तो देखते हैं Tarot कार्ड ने आपके लिए क्या बोला है। दोस्तों Tarot कार्ड बता रहे हैं कि पता नहीं कितनी बार आपने प्यार में धोखा खाया है, शायद हम बता भी नहीं सकते। एक से अधिक इंसान से आपको प्रेम हुआ भी है, लेकिन अभी भी आपकी जो वो फितरत है जान नहीं रही है। इतना धोखा खाने के बाद भी, इतना आ, किसी का कहते हैं ना एक तरफ से अवॉइड करने के बाद भी, इग्नोर करने के बाद भी, आप फिर उस इंसान के लिए उस पीछे पड़ जाते, उस इंसान के पीछे भागते रहते हैं जो इंसान आपको हमेशा गरज करवा रहा है, या कह सके वो इंसान आपको दौड़वा रहा है और आप दौड़ रहे हैं। सब कुछ जो है आपको भगवान को मानना है। अगर कोई इंसान आपका है, आपकी किस्मत में है, तो वो ज़रूर आपको मिलेगा, लेकिन किसी के पीछे भागने से कुछ नहीं होता। अगर किसी के पीछे भाग रहे हैं, किसी की वजह से खाना पीना छोड़ रहे हैं, किसी की वजह से निराश हो रहे हैं, दिल दुखा रहे हैं, दिन भर उसी के बारे में सोच रहे हैं, तो ये ठीक नहीं है। हमें अभी हाल फिलहाल में अपने फ्यूचर पर, अपने पेरेंट्स पर कंसंट्रेट करना चाहिए। हमारी उनकी जो उम्मीदें हमारे लिए, हमारी जो जवाबदारियां हैं, उनको हमें समझते हुए जीवन में हमेशा आगे बढ़ने की सोचनी, अपनी सोच को पॉजिटिव रखना है। देखिए दुनिया चाहे आपके साथ कितना ही गलत करे, सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि आपकी लाइफ से आपका प्यार है जो आपको धोखा देने वाला है, बहुत जल्दी आपको धोखा मिलने वाला है दोस्तों, इसलिए संभल जाइए, सतर्क रहें। सतर्क किस तरीके से रहना, अपने आप को पहले ही इन चीज़ों से दूर कर लीजिए। ठीक है, मिल रहा है तो भी ठीक है, नहीं मिल रहा है तो भी ठीक है। हमें हमारे लक्ष्य पर कंसंट्रेट करना है, काम पर कंसंट्रेट करना, हमारे फ्यूचर को बनाने पर ध्यान देना, हमारे करियर को बनाने पर ध्यान देना है, तब जाकर आपका इन चीज़ों से पीछा छूटेगा। अगर फिर भी आप इनमें लगे ही रहेंगे, लगे ही रहेंगे, अपने फ्यूचर पर ध्यान ही नहीं देंगे, तो ये लोग तो आज है कल नहीं है, कल है परसों नहीं है, लेकिन आपका फ्यूचर इनकी वजह से जो अभी जो समय हमारा चल रहा है, जो बहुत ही बेहतरीन समय चल रहा है, जो बस इस समय को समझने की ज़रूरत है, इस समय को जांचने परखने की ज़रूरत है। अगर इस समय को हमने समझ लिया, इस समय को हमने जान लिया दोस्तों, तो हमारे जीवन में हम वो सब कुछ हासिल कर सकते हैं जिसकी हमें रिक्वायरमेंट है। तो सबसे पहले हमें टारगेट पर फोकस करना है, किसी पर भी ज़्यादा ध्यान नहीं देना है, ना कोई प्यार के प्रति कॉन्सेंट्रेट बिठाना है, क्योंकि ये देखिए धोखा तो आपको मिलेगा, चाहे आज मिले कल मिले, धोखा तो निश्चित ही आपको मिलने वाला है। लेकिन ज़रूरत है तो कॉन्सेंट्रेट अपने टारगेट पर करने की, जो कि आपको करना चाहिए। परिवार वाले क्या कह रहे हैं उस बात को भी समझिए, फ्यूचर क्या कह रहा है, कौन सी उपलब्धि मिल रही है, उसे बिल्कुल अपने हाथ से मत जाने दीजिए। धोखा तो आपके किस्मत में लिखा है, चाहे पार्टनरशिप में भी आपको धोखा मिलेगा, इसलिए कभी भी पार्टनरशिप में बिजनेस ना करिए। और किसी के भी साथ रिलेशनशिप में है तो थोड़ा सोच के, ज़्यादा दिल लगाएंगे तो पछतावा आपको होगा ही होगा, इसलिए कॉन्सेंट्रेट फ्यूचर पर। थर्ड नंबर पील की बात करें, जिस किसी ने भी थर्ड नंबर पील चूज़ करा है तो देख लेते हैं Tarot कार्ड आपके लिए क्या कह रहे हैं। दोस्तों आफ्टर मैरिज आपको किसी से धोखा मिलने वाला है, या तो आपके कोई सगे संबंधी, आपका कोई क्लोज फ्रेंड या फिर आपका पार्टनर, कोई ना कोई तो आपको धोखा देने ही वाला है। और अगले सात दिनों में आपको मालूम पड़ जाएगा कि आपको कौन धोखा देने वाला है, लेकिन उस धोखे के लिए आपको पहले से ही सतर्क होना है। किस तरह से सतर्क होना, आपको अपने ईश्वर के प्रति अपने आप को समर्पित करना है, ईश्वर में अपना ध्यान लगाना है, ईश्वर से प्रे करनी है, उनसे प्रार्थना करनी है कि जो होगा सब आपके ऊपर छोड़ रहे हैं, बस आपकी मेहरबानी होनी चाहिए, आपकी कृपा होनी चाहिए, तो जीवन में जितनी भी मुसीबतें आएगी आसानी से हम टाल सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले तो ईश्वर के प्रति आपको अपने आप को बढ़ाना है, धर्म के कार्यों में भक्ति भाव आपको बढ़ाना है। साथ ही जो व्यक्ति धोखा दे रहा है कहीं ना कहीं उस व्यक्ति को भी थोड़ा फील होगा, उस व्यक्ति को भी थोड़ा एहसास होगा और वो भी कोशिश करेगा कि वो आपकी ज़िंदगी से दूर नहीं जाए। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है तो आपको ईश्वर के प्रति भाव बढ़ाने की, भक्ति भाव आपका बढ़ना चाहिए। एक बात और कहते हैं कि पार्टनरशिप में अगर कोई बिजनेस कर रहे हैं तो थोड़ा सोच समझ के करें, क्योंकि यहाँ से बहुत बड़ा फ्रॉड आपके साथ हो सकता है। फ्रेंड्स आपके आपको धोखा देते आ रहे हैं, हर पल धोखा दे रहे हैं और अभी भी दे रहे हैं। क्लोज रिलेटिव हैं, पड़ोसी हैं, जो हर वक्त सिर्फ उनको ज़रूरत रहती है तो आपके पास आ जाते हैं, लेकिन फिर मुंह मोड़ लेते हैं। कहीं ना कहीं ये भी विश्वास तोड़ने वाली बात है। जिस किसी पर भी आपका विश्वास बनता है वो हमेशा आपका विश्वास तोड़ता है। कहीं पर भी आपको लगता है कि यार नहीं, अब यहाँ मेरी बहुत ही क्लोज फ्रेंडशिप हो चुकी है, यहाँ से नहीं टूटेगी, और वहीं पर या तो झगड़ा हो जाता है या कुछ ऐसी कंडीशन क्रिएट हो जाती है कि वहाँ से आपको जो रिलेशन है वो तोड़ना ही पड़ता है। बहुत ज़्यादा परेशान आप हो जाते हैं, आपको समझ में नहीं आता कि गलती नहीं होने के बावजूद ऐसा क्यों हुआ। कई बार आपकी परीक्षा ली जाती है, आपके रिलेशन की परीक्षा ली जाती है, लेकिन आप तो हमेशा जीत जाते हैं, सामने वाला हमेशा हार जाता है। तो टेंशन ना लें, ईश्वर पर भरोसा रखें, उन्होंने जो भी लिखा है, जो भी सोचा है, सब कुछ अच्छा ही सोचा होगा, अच्छा ही लिखा होगा। जिन लोगों के पास बहुत सारे फ्रेंड हैं, कहीं ना कहीं उन लोगों से आप अपने आप को कंपैरिजन करते हैं कि यार इनके पास इतने दोस्त हैं, मैं भी ऐसे दोस्त बनाऊँ, मैं भी ऐसे करूँ, मैं भी वैसे करूँ। कंपैरिजन ना करें, आपको अपने टारगेट पर कंपेयर करना है, कंसंट्रेट करना है, अपने टारगेट को कंपेयर करें। देखिए कि मेरा टारगेट कितना ऊंचा है और ज़्यादा से ज़्यादा हाई लेवल का टारगेट चूज़ करिए। उसके बाद अपने आप को ऐसा बना लीजिए कि जीवन में जो भी होगा उससे कभी हार नहीं मानेंगे, हमेशा ज़िंदगी में आगे बढ़ेंगे, पॉजिटिव सोच रखेंगे, दिन दिन दुखियों की मदद करेंगे, ज़रूरतमंदों की मदद करेंगे और ज़िंदगी में हमेशा ऐसा काम करेंगे कि सभी को आप पर गर्व महसूस हो। ऐसे सोच के साथ जीवन में हमेशा आगे बढ़ते रहें। तो कैसी लगी वीडियो, पसंद आई हो लाइक करें, कमेंट सेक्शन में जय माता दी लिखे, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।